Hello guys, welcome to Piyush PCS और आज हम लोग देखेंगे टॉप 201 लाइनर physics में यांत्रिकी का। तो चलिए पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं। प्रश्न है, कार्य का मात्रक है जूल, प्रकाश वर्ष मात्रक है दूरी का, कौन सी मात्रा जड़त्व का माप है? सही उत्तर है द्रव्यमान। समय का मात्रक क्या नहीं है?
प्रकाश वर्ष नहीं होता है।
पार्सेक इकाई है दूरी की। ल्यूमेन किसका मात्रक है? ज्योति फ्लक्स का। क्यूरी किसकी इकाई है? रेडियो एक्टिव धर्मिता की। दाब का मात्रक है पास्कल। कैलेंडा मात्रक है ज्योति तीव्रता का। जूल की इकाई है ऊर्जा। मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई थी? सन 1971 ईस्वी में। खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं? सही उत्तर है कैलोरी में। विद्युत धारा की इकाई है एम्पियर। एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या होती है? डायोप्टर। डेसिबल किसे मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? वातावरण में ध्वनि को। यंग प्रत्यास्थात्य गुणांक का एसआई मात्रक है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। एक खगोलीय इकाई संबंधित है सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की दूरी से। कौन वेक्टर मात्रा है? बल। अदिश राशि है ऊर्जा। पदार्थों के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? द्रव्यमान। वीमा एम एल टी टू किसके अनुरूप है? बल के। एक लड़की झूले पर बैठी स्थिति में झूला झूल रही है। उस लड़की के खड़े हो जाने पर दोलनों का आवर्तकाल कम हो जाएगा। घूर्णन करती हुई एक गोल मेज पर अचानक एक लड़का आकर बैठ जाता है। मेज के कोणीय वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? वेग कम हो जाएगा। यदि किसी चली हुई वस्तु के वेग को दोगुना कर दिया जाए तो उसकी गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाएगी। किसी पिंड के द्रव्यमान तथा भार में अंतर होता है क्योंकि द्रव्यमान स्थिर रहता है जबकि भार परिवर्तनीय होता है।
किसी भी स्थिर या गतिशील वस्तु की स्थिति और दिशा में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होता जब तक उस पर कोई बाह्य बल सक्रिय न हो। यह न्यूटन का गति का विषयक प्रथम नियम को दर्शाता है। किसी असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण बल के अनुक्रमानुपाती होता है। न्यूटन के गति के तीसरे नियम के अनुसार क्रिया तथा प्रतिक्रिया से संबद्ध बल हमेशा भिन्न भिन्न वस्तुओं पर ही लगे होने चाहिए। प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है। यह न्यूटन का गति का विषयक तृतीय नियम को दर्शाता है। जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम कारण संभव है? तृतीय नियम के कारण। कोई पिंड तब तक विरामावस्था में ही बना रहेगा जब तक उस पर बाह्य बल कार्य नहीं करता। यह कथन है न्यूटन का। किसी पिंड उस गुणधर्म को क्या कहते हैं जिससे वह सीधी रेखा में विराम या एक समान गति की स्थिति में किसी भी परिवर्तन का विरोध करती है? जड़त्व कहलाती है। न्यूटन के पहले नियम को भी कहते हैं जड़त्व का नियम। गाड़ी खींचता हुआ घोड़ा किस बल के कारण आगे बढ़ता है? पृथ्वी द्वारा घोड़े के पैरों पर आरोपित बल से। चलती हुई बस जब अचानक ब्रेक लगती है तो उसमें बैठे हुए यात्री आगे की दिशा में गिरते हैं। इसको किसके द्वारा समझाया जा सकता है? न्यूटन का पहला नियम के द्वारा। रॉकेट की कार्यप्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित होती है? संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वारोही के गिरने की आशंका का कारण है विश्राम जड़त्व। क्रिकेट का खिलाड़ी तेजी से आती हुई बॉल को क्यों हाथ को पीछे की ओर खींचता है या पकड़ता है?
क्योंकि बॉल विश्राम की स्थिति में आ सके और चोट ना लगे इसलिए।
बल गुणनफल है द्रव्यमान और त्वरण का। जब कोई व्यक्ति चंद्रमा पर उतरता है तो उसके शरीर में उपस्थित भार घट जाता है तथा मात्रा अपरिवर्तित रहती है। यदि हम भू मध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो जी का मान बढ़ता है। शरीर का वजन ध्रुवों पर अधिकतम होता है। एक अंतरिक्ष यात्री पृथ्वी तल की तुलना में चंद्र तल पर अधिक ऊंची छलांग लगा सकता है क्योंकि चंद्र तल पर गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी तल की तुलना में कम होता है।
20 केजी के वजन को जमीन के ऊपर एक मीटर की ऊंचाई पर पकड़े रखने के लिए किया गया कार्य शून्य जूल होगा। एक व्यक्ति की दीवार को धक्का देता है पर उसे स्थापित करने में असफल रहता है तो वह करता है कोई भी कार्य नहीं। पहाड़ी पर चढ़ता एक व्यक्ति आगे की ओर झुक जाता है क्योंकि स्थायित्व बढ़ाने के लिए। पीसा का ऐतिहासिक मीनार तिरछी होते हुए भी नहीं गिरती क्योंकि इसके गुरुत्व केंद्र से जाने वाली ऊर्ध्वाधर रेखा आधार से होकर जाती है। जाड़े की रातों में अत्यधिक ठंड पड़ने पर पानी की पाइप फट जाती है क्योंकि जमने के बाद पानी का आयतन बढ़ जाता है। पानी से भरी डाट लगी बोतल जमने पर टूट जाती है क्योंकि जमने पर जल का आयतन बढ़ जाता है। जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा यदि तापमान 9 डिग्री सेल्सियस से गिराकर 3 डिग्री सेल्सियस कर दिया जाए? आयतन पहले घटेगा और बाद में बढ़ेगा। एक झील में तैरने वाली इस्पात की नाव के लिए नाव द्वारा विस्थापित पानी का भार कितना है? नाव के उस भाग के भार के बराबर जो झील के पानी के सतह के नीचे होगी। किसी कालीन की सफाई के लिए यदि उसे छड़ी से पीटा जाए तो उसमें कौन सा नियम लागू होगा? गति का पहला नियम। सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। रोड़ी युक्त सड़क की तुलना में बर्फ पर चलना कठिन होता है क्योंकि पैर तथा बर्फ के मध्य घर्षण बल रोड़ी एवं पैर के मध्य घर्षण बल की तुलना में कम होता है। सिलेंडर को खींचने की जगह लुढ़काना आसान होता है क्योंकि लुढ़कन अवस्था घर्षण बल फिसलन अवस्था के घर्षण बल की तुलना में बहुत कम होता है। एक नदी में चलता हुआ जहाज समुद्र में आता है तब जहाज का स्तर थोड़ा ऊपर हो जाएगा। लोहे की कील पारे में क्यों तैरती है जबकि यह पानी में डूब जाती है? लोहे का घनत्व पानी से अधिक है तथा पारे से कम। जब एक ठोस पिंड को पानी में डुबोया जाता है तो उसके भार में ह्रास होता है। यह ह्रास कितना होता है? सही उत्तर है विस्थापित पानी के भार के बराबर होता है। बर्फ पानी में तैरती है परंतु अल्कोहल में डूब जाती है क्योंकि बर्फ पानी से हल्की होती है तथा अल्कोहल से भारी होती है।
स्टील की गोली पारे में तैरती है क्योंकि पारे का घनत्व स्टील की अपेक्षा अधिक होता है। जब कोई नाव नदी से समुद्र में प्रवेश करती है तो थोड़ी ऊपर की ओर उठ जाती है। पानी का अधिकतम घनत्व होता है चार डिग्री सेल्सियस पर। वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा उसका घनत्व। तैराक को नदी के मुकाबले समुद्री पानी में तैरना आसान क्यों लगता है? क्योंकि समुद्री पानी का घनत्व साधारण पानी से ज़्यादा होता है। वायुमंडल में बादलों के तैरने का कारण है घनत्व। समुद्र में प्लवन करने आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है? एक बटा दस भाग। बाँध के नीचे की दीवार मोटी बनाई जाती है क्योंकि गहराई बढ़ने के साथ द्रव का दाब बढ़ता है।
मोटी।
बर्फ पर स्केटिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक घट जाता है। चौराहे पर पानी के फुहारे में गेंद नाचती रहती है क्योंकि पानी का वेग अधिक होने से दाब घट जाता है। भारी हिमखंड शीर्ष की अपेक्षा निचले तल से पिघलता है क्योंकि निचले तल का दबाव अधिक होने के कारण गलनांक घट जाता है। दलदल में फंसे व्यक्ति को लेट जाने की सलाह दी जाती है क्योंकि क्षेत्रफल अधिक होने से दाब कम लगता है। बर्फ के दो टुकड़े को आपस में दबाने पर दो टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं क्योंकि दाब अधिक होने पर बर्फ का गलनांक घट जाता है। प्रायः तेज आंधी आने पर फूस या टीन की हल्की छतें उड़ जाती है क्योंकि छत ऊपर बहने वाली उच्च वेग की वायु छत सतह पर दाब उत्पन्न कर देती है तथा छत के नीचे दाब सामान्य रहता है। रेल की पटरी के नीचे लकड़ी या कंक्रीट की चौड़ी पट्टियाँ लगाई जाती है जिससे कि रेलगाड़ी द्वारा लगाया गया दाब कम हो जाए। पहाड़ों पर कभी-कभी व्यक्तियों के नाक व मुंह से खून निकलने लगता है क्योंकि ऊंचाई बढ़ने के साथ वायुमंडलीय दाब घटता है। हवाई जहाज में फाउंटेन पेन से स्याही बाहर निकल आती है क्योंकि
ऊंचाई बढ़ने से वायु दाब में कमी आती है।
यदि पृथ्वी का द्रव्यमान वही रहे और त्रिज्या एक प्रतिशत कम हो जाए तब पृथ्वी के तल पर जी का मान दो प्रतिशत बढ़ जाएगा। ऊंचाई की जगहों पर पानी 100 डिग्री सेल्सियस के नीचे तापमान पर क्यों उबलता है? क्योंकि वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है, अतः उबलने का बिंदु नीचे आ जाता है। साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। हम दलदली सड़कों पर क्यों फिसलते हैं? घर्षण की कमी के कारण।
वायु दाबी की रीडिंग में अचानक गिरावट इस बात का संकेत है कि मौसम तूफानी होगा। हाइड्रोजन से भरा हुआ पॉलीथीन का एक गुब्बारा पृथ्वी के तल से छोड़ा जाता है। वायुमंडल के ऊंचाई पर जाने से गुब्बारे में आमाप वृद्धि होगी और वह फट जाएगी। समतल की अपेक्षा पर्वतों पर सांस लेना क्यों कठिन होता है? ऊंचाई के बढ़ने पर वायुदाब घट जाता है और ऑक्सीजन की आवश्यकता बढ़ जाती है। जब 14 वायु दाब मापी किसी ऊँचे पर्वत पर ले जाया जाता है तो नलिका में पारा गिर जाता है क्योंकि वहाँ वायुमंडलीय दाब निम्न हो जाता है। उड़ान से पहले हवाई जहाज़ दौड़ मार्ग पर दौड़ाया जाता है कार्यकारी वायु दाब बढ़ाने के लिए। हाइड्रोजन से भरा रबड़ का गुब्बारा वायु में ऊपर जाकर फट जाता है क्योंकि वायु दाब कम हो जाता है। प्रेशर कुकर में खाना कम समय में क्यों पकता है? अधिक दाब के कारण उबलते पानी का ताप बढ़ जाता है। सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है नाभिकीय संलयन द्वारा। सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है नाभिकीय संलयन द्वारा। डायनेमो परिवर्तित करता है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। प्रकाश वोल्टीय सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने से किसका उत्पादन होता है? प्रकाशीय ऊर्जा का। जब हम रबड़ के गद्दे वाले सीट पर बैठते हैं या गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार परिवर्तित हो जाता है।
तो इस पदार्थ में पाया जाता है स्थितिज ऊर्जा।
किसमें गतिज ऊर्जा नहीं है? खींचा हुआ धनुष में। जब एक चाल से चल रही वस्तु की गति दुगनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाएगी।
अर्थात।
वस्तु की गति को दुगनी किया जाए तो उसकी गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाएगी। सीढ़ी पर चढ़ने में अधिक ऊर्जा खर्च होती है क्योंकि व्यक्ति गुरुत्व के विरुद्ध कार्य करता है। कौन सा नियम इस कथन को वैध ठहराता है कि द्रव्य का ना तो सृजन किया जा सकता है और ना ही विनाश? ऊर्जा संरक्षण का नियम। स्वचालित वाहनों में द्रवचालित ब्रेकों का इस्तेमाल वस्तुतः किस नियम का अनुप्रयोग है? पास्कल के नियम का। रेल की पटरियों अपने वक्रों पर किस कारण से बैक की गई होती है? रेलगाड़ी के भार के क्षैतिज घटक से आवश्यकता अभिकेंद्रीय बल प्राप्त किया जा सकता है। साइकिल चलाने वाला मोड़ लेते समय क्यों नहीं झुकता? वह झुकता है ताकि गुरुत्व केंद्र आधार के अंदर बना रहे, वह उसे गिरने से बचाएगा। कोई साइकिल सवार किस मोड़ में घूमता है तो वह अंदर की ओर झुकता है। जब दूध को प्रबल ढंग से मथा जाता है तो उसमें से क्रीम किस कारण से अलग होती है? अपकेंद्रीय बल के कारण।
जब पानी की बाल्टी काफ़ी तेज से ऊर्ध्वाधर वृत्त में घुमाई जाती है तब पानी बाल्टी से उसकी उच्चतम स्थिति से भी नहीं गिरता, क्योंकि अपकेंद्र बल पानी के वजन से अधिक होता है। वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है अपकेंद्रण बल। चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होने का क्या कारण है? इस पर गैस अणुओं का पलायन वेग उनके वर्ग माध्य मूल वेग से कम होता है। नेट इंजन किसके संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है? रैखिक संवेग के। पृथ्वी तल से किस न्यूनतम दूरी वेग से प्रक्षेपित किए जाने पर कोई रॉकेट पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण को पार करके अंतरिक्ष में चला जाएगा? ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड की स्पीड से। भू स्थिर उपग्रह का आवर्तकाल होता है 24 घंटे का। यदि किसी पिंड को पृथ्वी से 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से फेंका जाए तो वह पिंड पृथ्वी पर कभी नहीं लौटेगा। जब एक पत्थर को चाँद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो इसका भार बदल जाएगा, परंतु द्रव्यमान नहीं। किसी लिफ्ट में बैठे हुए एक व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है? जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर की ओर जा रहा होता है। पृथ्वी के परितः घूमने वाले कृत्रिम उपग्रह से बाहर गिराई गई गेंद पृथ्वी के परितः उपग्रह के समान आवर्तकाल के साथ उसी की कक्षा में घूमती रहेगी। एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही हो त्वरण के साथ नीचे। किसी तुल्यकारी उपग्रह की पृथ्वी की सतह से ऊंचाई लगभग कितनी होती है? छत्तीस हजार किलोमीटर। टेनिस की गेंद मैदान की अपेक्षा किसी पहाड़ी पर अधिक ऊंची उछलती है क्योंकि पर्वतों पर पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण कम हो जाता है। पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अचानक लुप्त हो जाता है तो कौन सा परिणाम होगा? वस्तु का भार शून्य हो जाएगा परंतु द्रव्यमान वही रहेगा। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नज़दीक है? एक बटा छः भाग। लोलक की आवर्तकाल लंबाई के ऊपर निर्भर करता है। लोलक घड़ियां गर्मियों में क्यों सुस्त हो जाती है? लोलक की लंबाई बढ़ जाती है जिससे इकाई दोलन में लगा हुआ समय बढ़ जाता है। किसी सरल लोलक की लंबाई चार प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल
दो प्रतिशत बढ़ जाएगा।
किसी लोलक की लंबाई चार गुनी कर दी जाए तो उस लोलक के झूलने का समय दो गुना हो जाएगा। पेंडुलम को चंद्रमा पर ले जाने पर उसकी समयावधि बढ़ेगी। एक कण का द्रव्यमान m तथा संवेग p है, इसकी गतिज ऊर्जा होगी p square बटा टू एम।
हुक का सिद्धांत किससे संबंधित है? प्रत्यास्थता से। तेल जल के ताल पर फैल जाता है क्योंकि तेल का पृष्ठ तनाव जल से कम होता है। साबुन द्वारा निर्मलन का क्या सिद्धांत है? पृष्ठ तनाव का। वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण से होता है? पृष्ठ तनाव के कारण। एक द्रव बूंद की प्रकृति गोल आकार लेने की होती है, जिसका कारण होता है पृष्ठ तनाव। स्थिर पानी में मिट्टी का तेल डालने पर मच्छर कम होते हैं क्योंकि
जल का पृष्ठ तनाव कम हो जाता है और मच्छरों को भगाता है।
पानी से निकालने पर सेविंग ब्रश के बाल आपस में चिपक जाते हैं, इसका कारण है पृष्ठ तनाव। स्थिर गति से जा रही खुली कार में बैठा एक बालक गेंद को हवा में सीधे ऊपर फेंकता है, गेंद गिरती है उसके हाथों में। एक व्यक्ति पूर्णतः चिकने बर्फ के क्षैतिज समतल के मध्य में विराम स्थिति में है। न्यूटन के किस नियम का उपयोग करके वह अपने आप को तट तक ला सकता है? तीसरा नियम। कपूर के छोटे छोटे टुकड़े जल की सतह पर क्यों नाचते हैं? पृष्ठ तनाव के कारण। जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव घट जाता है। साबुन को जल में घोलने पर पृष्ठ तनाव घट जाता है। संवातक कमरे की छत के निकट लगाए जाते हैं क्योंकि सांस में छोड़ी हुई गर्म हवा ऊपर उठती है और बाहर चली जाती है, जिसको एग्जॉस्ट फैन बोलते हैं। अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष में सीधे खड़े नहीं रह सकते क्योंकि गुरुत्व नहीं होता वहाँ, गुरुत्वाकर्षण नहीं होता। यदि केश नली का व्यास दुगना कर दिया जाए तो इसमें चढ़ने वाले जल सतह की ऊंचाई आधी रह जाती है। श्यानता की इकाई है।
न्यूटन सेकंड प्रति वर्ग मीटर।
जब दो भिन्न भिन्न व्यास के केशनलियों को किसी द्रव में ऊर्ध्वाधर डुबोने पर चढ़े द्रव की ऊंचाई कम व्यास वाली केश नली में अधिक होगी। लैंप की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर उठता है? तेल में कार्बोक्सिलिक समूह केशिकत्व के कारण। पानी में लोहे की सुई डूब जाती है लेकिन जहाज तैरता है, यह किस कारण पर आधारित है? आर्किमिडीज के सिद्धांत पर। आर्किमिडीज का नियम किससे संबंधित है? प्लवन का नियम से। जब कोई वस्तु किसी द्रव में पूर्णतः या आंशिक रूप से डुबाई जाती है तो उसके भार में कुछ कमी प्रतीत होती है तथा उसके भार में आभासी कभी उस वस्तु के द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होती है। यह सिद्धांत आर्किमिडीज सिद्धांत पर आधारित है। उत्प्लावकता से संबंधित वैज्ञानिक है आर्किमिडीज। द्रव में आंशिक या पूर्णतः डूबे हुए किसी ठोस द्वारा प्राप्त उछाल की मात्रा निर्भर करती है ठोस द्वारा हटाए गए द्रव की मात्रा पर।
जल पृष्ठ पर लोहे के टुकड़े के न तैरने का कारण है लोहे दरार विस्थापित जल का भार लोहे के भार से कम होता है। कोई भी नाव डूब जाएगी यदि वह पानी हटाती है अपने आयतन के बराबर। महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज किस देश से संबंधित थे? ग्रीस से। पानी की बूंदों का तैलीय पृष्ठों पर न चिपकने का कारण है आसंजक बल का अभाव। तुल्यकारी उपग्रह घूमता है पृथ्वी के गिर्द पश्चिम से पूर्व। पहिए में बॉल बेयरिंग का कार्य है स्थैतिक घर्षण को गतिज घर्षण में बदलना। पानी के एक गिलास में बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है। जब बर्फ पिघलती है तो पानी के स्तर पर क्या प्रभाव पड़ता है? उतना ही रहता है। एक ऊंची इमारत से एक गेंद 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के समान त्वरण के साथ गिराई जाती है। तीन सेकंड के बाद उसका वेग क्या होगा? उनतीस दशमलव चार मीटर प्रति सेकंड। एक वस्तु का द्रव्यमान 100 केजी है। अगर चांद पर गुरुत्व जनित त्वरण eight E divided by six है तो चंद्रमा में वस्तु का द्रव्यमान होगा 100 केजी। शक्ति का एसआई मात्रक वाट किसके समतुल्य है? एक केश नली में जल की अपेक्षा एक तरल अधिक ऊंचाई तक चढ़ता है। इसका कारण है तरल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा अधिक होता है। किस एक के लिए केशिकत्व एकमात्र कारण नहीं है? पौधे की जड़ों से जल का इसके पर्ण समूह की ओर बढ़ना। मतलब केशिकत्व तो नियम लगता ही है, लेकिन सिर्फ केशिकत्व नहीं लगता है। गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया? न्यूटन ने। ऊर्जा संरक्षण का आशय है ऊर्जा न तो सृजन हो सकता है और न ही विनाश। पृथ्वी का पलायन वेग है ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड। पास्कल की इकाई है दाब। एक किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर दाब समतुल्य है जीरो दशमलव एक बार के बराबर। क्यूसेक से क्या मापा जाता है? जल का बहाव। किसी पिंड का भार ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है। जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाता है तो भार घट जाता है। एक भूस्थिर उपग्रह अपनी कक्षा में निरंतर गति करता है तथा अपकेंद्र बल के प्रभाव से होता है, जो प्राप्त होता है पृथ्वी द्वारा उपग्रह पर लगाने वाले गुरुत्वाकर्षण से। स्वचालित कलाई घड़ियों में ऊर्जा मिलती है बैटरी से।
जब कुएँ से पानी की बाल्टी को ऊपर खींचते हैं तो हमें महसूस होता है कि बाल्टी पानी के सतह से ऊपर भारी हो गई है। भारहीनता होती है गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति में। कौन सबसे अधिक प्रत्यास्थ है?
स्टील या इस्पात।
एक भू उपग्रह अपने कक्ष में निरंतर गति करता है। यह अपकेंद्र बल के प्रभाव से होता है जो प्राप्त होता है पृथ्वी द्वारा उपग्रह पर लगाए जाने वाले गुरुत्वाकर्षण से। घड़ी की स्प्रिंग में भंडारित ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा है। कक्षा के अंतरिक्ष यान में भारहीनता की अनुभूति का कारण है कक्षा में त्वरण बाहरी गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण के बराबर होता है। तूफान की भविष्यवाणी की जाती है जब वायुमंडल का दाब सहसा कम हो जाए। अंडा मृदु जल में डूब जाता है किंतु नमक के सांद्र घोल में तैरता है। नमक के घोल का घनत्व अंडे के घोल से अधिक होता है। किसी व्यक्ति को मुक्त रूप से घूर्णन कर रहे घूर्णी मंच पर अपनी कोणीय चाल कम करने के लिए क्या क्या करना चाहिए? अपने हाथ बाहर की तरफ फैला देना चाहिए। चौवन किलोमीटर प्रति घंटा के वेग का मान है पंद्रह मीटर प्रति सेकंड। कौन सा एक केजी द्रव्यमान के पिंड पर कार्यशील पृथ्वी के गुरुत्व बल का सही मान है 9.8 न्यूटन। दूध से मक्खन निकाल लेने पर दूध का घनत्व घटता है। धक्का सा प्राय स्टील के बनाए जाते हैं क्योंकि उसकी प्रत्यास्था अधिक होती है। चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होते हैं क्योंकि वहाँ परमाणुओं का पलायन वेग उनके वेग माध्य मूल वेग से कम होता है। एक हॉर्स पावर कितने वाट के बराबर होता है? सात सौ छियालीस वाट के। एक कार की गति 36 किलोमीटर प्रति घंटा है, इसे मीटर प्रति सेकंड में व्यक्त कर सकते हैं 10 मीटर प्रति सेकंड। एक धावक लंबी छलांग लगाने से पहले कुछ दूरी तक दौड़ता है। छलांग लगाते समय उसके शरीर की गति जड़ता उसको ज़्यादा दूर तय करने में मदद करती है। भिन्न भिन्न द्रव्यमान के दो पत्थरों को एक भवन के शिखर से एक साथ गिराया जाता है। दोनों पत्थर जमीन पर एक साथ पहुँचते हैं। किस द्रव का घनत्व सबसे कम है? पेट्रोल का। कोणीय संवेग एवं रेखीय संवेग के अनुपात की बीमा क्या होती है? M O L one T O. Bernoulli प्रमेय आधारित है ऊर्जा संरक्षण पर। लोहे की सुई पानी की सतह पर किस कारण तैरती है? पृष्ठ तनाव के कारण। ब्लास्टिंग पेपर द्वारा स्याही के सोखने में शामिल है केशिकीय अभिक्रिया परिघटना। एक गेंद को क्षैतिज से कितने कोण पर फेंके कि यह अधिकतम क्षैतिज दूरी तय कर सकेगा? 45 डिग्री। एंगस्ट्रम क्या मापता है? तरंग दैर्ध्य।
किसने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएं पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती हैं? ब्रह्मगुप्त ने। यदि एक पेंडुलम से दोलन करने वाली घड़ी को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाए तो घड़ी होगी सुस्त। कौन सा बल क्षयकारी बल है? घर्षण बल। कौन सा आभासी बल है? अपकेंद्रीय बल। क्रिकेट की गेंद को किस कोण से मारा जाना चाहिए ताकि वह अधिकतम दूरी तय किया जा सके? 36 से 45 डिग्री के कोण पर। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दे। कैसा लगा आप लोग को वही बताएं। जय हिंद, जय भारत।